Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं MACHIAVELLI's views on public morality. जो मैकियावेली हैं वो क्या हैं, फर्स्ट मॉडर्न थिंकर हैं और वो क्या करते हैं, सेपरेट करते हैं पॉलिटिक पॉलिटिक्स को एथिक्स से। और उनका जो उस एथिक और पॉलिटिक्स को सेपरेशन और उनके रिलेशनशिप के बारे में जो व्यू पॉइंट है वो इन पॉइंट्स के अंदर उन्होंने बताया है। फर्स्ट पॉइंट में वो कहते हैं public welfare is the moral duty of the ruler. Means कि जो एक रूलर है उसका, उसकी मॉरल ड्यूटी क्या है, पब्लिक की क्या करना, वेल, पब्लिक, पब्लिक का वेलफेयर करना। नेक्स्ट पॉइंट में वो कहते हैं ड्यूल वर्जन ऑफ मोरालिटी। इसमें वो two types of version of morality की बात करते हैं। फर्स्ट बोलते हैं जिस उसमें जो first type of version of morality है वो है the ruler and the second है for the common masses. And in third point में वो कहते हैं, वो क्या करते हैं, एथिक्स और पॉलिटिक्स को कम्प्लीटली सेपरेट करते हैं और स्टार्ट करते हैं end justifies he means. Fourth point में वो कहते हैं उनका मानना था कि रिलीजन जो है उसको एक एज अ टूल यूज़ किया जाता है for regulating the behaviour of the people. एक एक पर्सन के बिहेवियर को रेगुलेट करने के लिए उसको एज ए टूल यूज़ किया जाता है रिलीजन को, और ये एक क्या है, फुलफिल करता है पब्लिक मोटिव्स को। और इनका मतलब ये राइट टूल इनको एज ए यूज़ किया जाता है किसके लिए, पब्लिक मोटिव्स को फुलफिल करने के लिए। फिफ्थ पॉइंट में वो कहते हैं Machiavelli not immoral but unmoral ही। उन्होंने क्या कहा है, टू फोल्ड क्लासिफिकेशन ही है। फर्स्टली वो कहते हैं कि उन्होंने क्या किया है, एथिक्स और पॉलिटिक्स को सेपरेट किया है। और सेकेंडली वो क्या कहते हैं कि एथिक्स क्या है, सबसर्विएंट है किसके, पॉलिटिक्स के। अब वो इसके क्रिटिसिज्म की बात करते हैं कि जो व्यूज़ ऑन public morality है मैकियावेली का, उसका क्या क्रिटिसिज्म है। फर्स्ट में वो कहता है ये जो थ्योरी है वो एक शील्ड है all the immoral acts of the rulers and politicians. Second में कहता है वो कि हिस्ट्री जो है वो प्रूफ है, जितने भी इंटरेस्ट प्रूफ करता है कि जितने भी इंटरेस्ट हैं रूलर्स और स्टेट्स के, वो क्या होते हैं, ऑलवेज आइडेंटिकल नहीं होते हैं। ऑलवेज आइडेंटिकल नहीं होते हैं का मतलब कि कभी भी सेम, हमेशा सेम नहीं होंगे। रूलर्स और स्टेट, स्टेट के जो इंटरेस्ट हैं वो हमेशा सेम नहीं होंगे। एंड थर्ड में वो कहते हैं कि end could not always justifies the means employed, कि वो एंड जो है वो हमेशा क्या करता है, जस्टिफाई नहीं करता है मीन्स एम्प्लॉयड को। थैंक यू, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। So like this video and subscribe my channel.